दोस्तों, हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my channel Ninni. मैं नरिंदर कौर सिंह ये ब्यूटीफुल embroidery बताने वाली हूँ। इसको कैसे बनाएँगे आप दोस्तों, बहुत ही सुंदर। देखिए ये हमने इसको ड्रॉ कर लिया। अब इसको हम कढ़ाई करेंगे इन धागों के साथ। डोली के धागे यूज़ कर रही हूँ मैं दोस्तों। स्टेम स्टिच से स्टेम बनाएंगे, टहनियाँ बनाएंगे। लाइट ब्राउन शेडेड है, डार्क जो कलर है वो हमारा शेडेड कलर है, ब्राउन लाइट एंड डार्क का कॉम्बिनेशन है उस ब्राउन धागे में। अब हम पत्ती बनाएंगे। देखिए दोस्तों, kashmiri stich का इस्तेमाल कर रही हूँ पत्ती के लिए। kashmiri stich से पत्ती बना रहे हैं। बहुत ही सुंदर ये स्टिच होती है दोस्तों, बहुत अच्छा लगता है इसमें। इसमें बहुत ही सुंदर लुक आता है embroidery का। फिनिशिंग बहुत होती है दोस्तों। देखिए आप, आप भी बनाइएगा दोस्तों। और जो भी कोई प्रॉब्लम है तो मेरे मैसेज बॉक्स में डालिए, मैं दोबारा रिपीट करके बताऊंगी आपको। दोस्तों बनाइए, बहुत ही सुंदर। देखिए टहनियों, दो, दो पत्तियां हैं बहुत सुंदर, और फिर तीन फ्लावर है इसमें, पतली पतली टहनियाँ हैं, बहुत सुंदर लग रहा है दोस्तों। हम्म, ये देखिए हमारी सेकंड लीफ ये कंप्लीट कर रहे हैं हम। सेकंड पत्ती अभी कंप्लीट है, लगभग कंप्लीट हो रही है। अब एक छोटी पत्ती और है जिसको हम कंप्लीट करेंगे दोस्तों, उसके बाद फ्लावर्स में आएंगे। ये देखिए kashmiri stich है, उठा करके उसको फिर दबा देते हैं उसी को। ये देखिए, तो ये देखिए बहुत ही सुंदर दोस्तों, ये स्टिच बहुत सुंदर है, लगती है बनने पे, इसीलिए इसका इस्तेमाल मैं बहुत करती हूँ। ये देखो एक छोटी सी पत्ती है, उस पत्ती को भी कंप्लीट करते हैं दोस्तों। फिर उसके बाद हम फ्लावर्स में आ जाएंगे। ये देखिए छोटी सी लीफ है, बहुत ही सुंदर। इसको भी kashmiri stich से बना रही हूँ। एक अभी ऊपर है एक छोटी सी लीफ, ये देखिए लंबी सी, उसको कंप्लीट कर देते हैं। ये देखिए इसे भी कंप्लीट कर दिया। ग्रीन कलर का काम पूरा कंप्लीट पहले कर दिया हमने। अब हम फ्लावर्स पे आ जाएंगे दोस्तों। ये देखिए बहुत ही सुंदर है, तीन पत्तियों का ये फ्लावर है। इसको डार्क ब्लड रेड कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं दोस्तों। बहुत ही सुंदर उठ के आ रहा है इस ब्लू कलर में। डार्क कलर ही इसमें अच्छे लगने थे, इसलिए इसको डार्क कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। ये डार्क ब्लड रेड है, देखिए बहुत उठ के आ रहा है इसमें, बहुत सुंदर लग रहा है। इसको भी मैं kashmiri stich से बना रही हूँ।
बेबी फ्रॉक के ऊपर का बॉडी है जिस पे हम ये बना रहे हैं दोस्तों। उसके बाद मैं बेबी फ्रॉक स्टिचिंग भी बताऊंगी आपको, embroidery then stitching. बहुत ही सुंदर लुक दे रहा है हमारा embroidery. रेड फ्लावर बहुत सुंदर लग रहा है दोस्तों, बहुत ही सुंदर। ये देखिए सेकंड लीफ कंप्लीट होने को है। इसमें हम नीचे से थोड़ा सा उठाते हैं, सुई को लगा के दबा देते हैं फिर उसी धागे को, ताकि वो धागा दबा रहे, वो बेतरतीब उठे ना। ये देखिए हम नीचे से उठाए, पूरा धागा लिया, बीच में दबा दिया उसको, फिर से ऊपर उस पॉइंट पे निकाल दिया जिस पॉइंट पे वो हमारा ड्रॉ किया हुआ फ्लावर है, फ्लावर की पत्ती है। ये देखिए ये थर्ड पत्ती हमने स्टार्ट करी है दोस्तों। जो एंड पॉइंट है वो हमारा ड्रॉ किया हुआ लाइन पे, और नीचे हमने गोला जो पराग के लिए छोड़ रखा है वहाँ से लेकर के हम पत्ती के सेकंड एंड तक लेते हैं और बीच में दबाते जाते हैं। पूरा लंबा उसको ले लेते हैं, फिर बीच में दबा के ता प्रेस कर देते हैं उसी धागे से, ताकि वो फिनिशिंग बनी रहे। बहुत ही देखिए बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों। हैंड embroidery वैसे भी बहुत बहुमूल्य होती है, डिमांड होती है लोगों की। इसको आप आप भी बनाइए, आप अपना रोज़गार का ज़रिया भी बना सकते हैं इसको दोस्तों। छोटे स्तर पे स्टार्ट करके आप कम पूंजी में बहुत अच्छा कर सकते हैं, कमा सकते हैं। महिलाएं दोपहर का टाइम, उनका खाली टाइम का इस्तेमाल करें और अपनी कमाई का ज़रिया बना सकती हैं। बहुत ही सुंदर, देखिए हमारा फ्लावर कंप्लीट होने को है दोस्तों। देखिए बहुत ही सुंदर येलो फ्लावर बनाया, अभी पिंक बना रहे हैं हम। तीन फूल हैं दोस्तों इसमें ड्रॉ किए हुए। अभी पिंक फ्लावर, येलो भी हमने kashmiri stich से बनाया, और ये देखिए पिंक भी हम kashmiri stich से बना रहे हैं। जो शेडेड धागा है हमारे पास, लाइट एंड डार्क, वो शेडेड है, कहीं पर लाइट पिंक है, कहीं डार्क पिंक है, और बहुत ही सुंदर लग रहा है दोस्तों। देखिए शेड में ऑटोमेटिकली उसका शेडेड आ जाता है। हम्म, देखिए, हाँ जी दोस्तों, बहुत ही सुंदर लग रहा है।
दोस्तों, रोज़गार का ज़रिया के लिए मैं कह रही थी आपको बना सकते हैं अपना ज़रिया, बहुत कम पूंजी में आप स्टार्ट कर सकते हैं छोटा सा व्यापार अपना। ये फ्रॉक्स बना करके, ये embroidery करके, फ्रॉक स्टिचिंग कर करके सेल करा जा सकता है। बहुत ही अच्छा है और ये कढ़ाई बहुत खूबसूरत मानी जाती है, kashmiri stich बहुत ही सुंदर होती है, फिनिशिंग होती है, बहुत अच्छी। देखिए आप दोस्तों, ये पराग के कण बना रहे हैं। इसमें सुई को हमने दो धागे, दो बार घुमाएंगे धागे को और दो कलर का कॉम्बिनेशन लिया है, येलो और dark brown, coffee brown colour मिला के हमने दो धागों को सुई में डाला है और सुई को दो दो बार घुमा करके फ्रेंच स्टिच बोल सकते हैं इसको, उसको बना के पराग के कण, एक एक कण बनाया, दो बार थ्रेड को घुमाया सुई में और उसको वहाँ पर अटैच कर दिया। फिर से नेक्स्ट खाली जगह पे दो बार घुमाया, फिर अटैच कर दिया। सुई को छोटा सा लेके दो बार घुमाया, वहीं अटैच कर दिया। ये दानेदार हमारे बहुत सुंदर दानेदार पराग के कण बहुत सुंदर और उसकी फ्लावर की ब्यूटी बढ़ा देते हैं। देखिए आप, दो बार सुई में घुमाया हमने, वहीं के वहीं उस कण को अटैच कर दिया। सुई छोटा सा लिया, दो बार घुमाया, वहीं अटैच कर दिया। छोटा सा मतलब पूरा भरना है ना हमें, इसलिए बिल्कुल एक सूत के बराबर ही लेकर के हम एक कण के बराबर नीचे का कपड़ा लेते हैं, दो धागा घो, दो बार घुमा के नीचे, फिर से दूसरा स्पेस लेते हैं, दो बार घुमा के नीचे। इस तरीके से कण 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 बारीक कणों को जोड़ करके पराग के कण बना रहे हैं और जो बहुत खूबसूरती को बढ़ा रहे हैं। और दो कलर का धागा का इस्तेमाल किया है, येलो और डार्क ब्राउन। देखो दोस्तों, उठ के आ रहा है वो पराग के कण, बहुत ही सुंदर। ये देखिए, ये देखो गोल गोल राउंड राउंड मैं भर रही हूँ, जो स्पेस खाली स्पेस है उसी जगह पे दो बार राउंड करके हमने नीचे कर देना है उसको। फिर नेक्स्ट खाली स्पेस पे लेके दो बार करके उसको नीचे कर देंगे। मेरे प्रीवियस वीडियो में मैंने स्लोली बताया है कि पराग के कण कैसे बनाना है। दोस्तों, बहुत ही सुंदर पराग के कण से फूल की जो ब्यूटी है बहुत बढ़ के आ गई, उठ के। अभी देखिएगा आप फाइनल लुक इसका, बहुत सुंदर। अभी तो चारों तरफ थोड़ा थोड़ा है, बीच में अभी भी ब्लू कलर का कपड़ा हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन हमें उसे पूरा फुल पैक करना है पराग के कण से। जैसे फ्लावर में पराग के कण होते हैं, सेम ऐसे ही कण उसमें हम लगा रहे हैं। देखिए दोस्तों, हमारा लुक बहुत सुंदर फ्लावर का आने वाला है। पराग के कण से उसकी ब्यूटी डबल हो गई।
देखिए, हमारा kashmiri stich तो अच्छा ही था, लेकिन इस पराग से उसकी सुंदरता बहुत बढ़ गई है दोस्तों। देखिए, आप भी बनाइए। देखिए, लगभग कंप्लीट पराग कण हो रहे हैं हमारे, लगभग एक दो स्टिच और आएंगे। वो कॉर्नर में छोटे-छोटे बस उसको कंप्लीट करते हैं अपन। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा कंप्लीट हो गया है। इससे कितना सुंदर हो गया हमारा। अब नेक्स्ट फ्लावर्स हैं, येलो है, पिंक है, इनके भी बनाएंगे दोस्तों। बहुत ही सुंदर ये येलो कलर का है, ये लाइट येलो लेमन येलो है, लेमन येलो का फ्लावर है। ये भी kashmiri stich का ही है, इसमें भी kashmiri stich का इस्तेमाल किया हुआ है। पिंक फ्लावर में भी kashmiri stich ही करेंगे हम। इसमें बेसिकली हमने तीन ही स्टिच का इस्तेमाल किया है, एक स्टेम स्टिच, दूसरा kashmiri stich, तीसरा वो फ्रेंच स्टिच जो हमने पराग कण बनाने के लिए किया है। बहुत सुंदर लगता है दोस्तों ये kashmiri stich. ये देखिए, आप येलो में भी हम पराग के कण डालेंगे। इसी तरीके से सेम कलर भी वही है, डार्क येलो और कॉफ़ी ब्राउन को मिला करके हमने उसके पराग कण कंप्लीट किए हैं। अब पिंक है, इस, इस शेडेड धागे का इस्तेमाल कर रहे हैं पिंक फ्लावर में, और इसमें भी पराग कण उसी कलर के होंगे। डार्क अभी पिंक कलर में जो फ्लावर है ये भी kashmiri stich है, और उसके जो पराग कण है वो येलो एंड डार्क ब्राउन। पराग के लिए सेम कलर इस्तेमाल किया हमने तीनों फ्लावर्स में। बहुत ही सुंदर उठ के आया है। ये आपका उठा हुआ फूल के पराग है, ये जो बीज बोल सकते हैं हम, टहनी के साथ छोटे-छोटे बीज बना रहे हैं। एक टहनी है, दोनों तरफ ऐसे छोटे-छोटे बीज लगे हुए हैं। तो ये उसका, उस फूल को बहुत सुंदर बना रहा है, बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहा है। देखिए दोस्तों, कंप्लीटेड हमारा बहुत ही सुंदर। हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए। Thank you.